उत्तर प्रदेश में एक नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती एक बड़ा मुद्दा। कब आएगी एक नई शिक्षक भर्ती? और इसी के क्रम में आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, मऊ से प्रकाशित ये खबर, बिगड़ता जा रहा शिक्षक व छात्रों का अनुपात। प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में अगर हम बात करते हैं तो सरकार जिस तरीके से यहाँ पर भी जो सरकार कह रही है, कहते ना कि एक तरीके से पोल खोल खुल जाना जो है, झूठ की पोल खुल जाना, तो यहाँ पर आप बहुत अच्छे तरीके से हम आपको बताएंगे। एक एक ज़िले का भी आप डेटा देखते हो अच्छे तरीके से कि कितने शिक्षकों की कमी है। प्राथमिक शिक्षा की शैक्षिक गुणवत्ता की बेहतरी का सवाल जिला मुख्यालय पर ही दम तोड़ता नजर आ रहा है। यहाँ इसके क्रम में इन्होंने बताया है, जब हम बात करते हैं कि छात्रों और शिक्षकों के अनुपात को लेकर के, तो वो बेमेल हो गया है। नगर शिक्षा क्षेत्र के 38 प्राइमरी स्कूलों में लगभग 4500 छात्रों का नामांकन है। यहाँ पर पढ़ रहा हूँ मैं, जबकि उन्हें पढ़ाने को शिक्षक व शिक्षा मित्र जो है कुल मिलाकर के 102 हैं। 30 बच्चों पर एक शिक्षक नियुक्त किए जाने का मानक है। और यहाँ पर अगर हम नगर क्षेत्र की बात करते हैं तो औसतन एक ही अध्यापक पर 44 से 45 बच्चों तक का बोझ जो है वो देखने को मिल रहा है। तो आप बहुत अच्छे तरीके से इस चीज़ को आप समझ सकते हो, एक ज़िले का हाल है, कितने ज़िलों में कितनी सीटें भी खाली हैं। ये सरकार जो है इस समय इन्होंने खुद ही स्वीकार किया था कि आपके इक्यावन हज़ार एक सौ बारह सीटें हैं, लेकिन अभी तक किसी भी, अगर हम बात करें जो आपके एक अच्छे पद पर हैं, जो जैसे हम अगर माननीय मुख्यमंत्री जी की बात करते हैं तो अभी एक भी बार, अन्य मंत्रियों की बात अलग है, लेकिन अगर उनके द्वारा कोई भी बात या जिक्र की जाती है तो ऐसे में उसे हम कंसीडर कर सकते हैं कि एक प्राथमिक शिक्षक भर्ती जो है वो आने वाली है या आ सकती है या कब तक आएगी, कुछ भी। यहाँ पर फिलहाल के लिए भी सरकार के द्वारा कोई भी ऐसा स्टेटमेंट जो है वो नहीं दिया जा रहा है। शिक्षकों के पद रिक्त हैं, लाखों पद खाली पड़े हैं। कमेंट सेक्शन में मेंशन ज़रूर करिएगा आपका क्या कुछ ऐसे में कहना है। दूसरी खबर की अगर हम बात करें, यहाँ पर टोटल जो पूरी खबर है आप यहाँ से देख पा रहे होंगे। अगर हम यहाँ पर बात करें तो लेखपाल भर्ती में साक्षात्कार नहीं, प्रदेश में लेखपाल की भर्ती जब हम बात करते हैं यूपी ट्रिपल एस से जो आपका पीईटी एग्जाम देने जा रहे हो आप पीईटी 2022, उसके बाद आपका जो है ऐसे में साक्षात की व्यवस्था, साक्षात्कार की व्यवस्था थी इंटरव्यू की, वो व्यवस्था फिलहाल के लिए ख़त्म हो गई है। ये बात आप अच्छी तरीके से याद रखिएगा। अब 100 अंक की जो है वो सीधे सीधे परीक्षा होगी। यहाँ पर हम आपको बता दें, यहाँ पर लेखपाल सेवा नियमावली मंजूर है, खाली पद जो है वो शीघ्र भरे जाएंगे, ये बात भी यहाँ पर बताई गई है। तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। UP triple S C PET super TET की क्लासेस रात में साढ़े नौ बजे लाइव क्लास होती है, तो उसे भी आप ज्वाइन जरूर करें। यहाँ पर वही बात लेखपाल वाली खबर है जो आपको यहाँ पर बताया गया है। कोई और सवाल है तो कमेंट सेक्शन में हमारे लिए मेंशन ज़रूर करें। नए हैं तो MAHESH ACADEMY यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इलेक्ट्रॉनिक स्टडी टेलीग्राम चैनल है उससे भी आप ज़रूर जुड़ें।